How to fix OnePlus rear camera not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है कैमरा के इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर आपको इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम आ जाते हैं आपके कैमरा पे, तो आपको क्या सॉल्यूशन करना चाहिए, कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, वीडियो को अंत तक देखना है, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों, अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है कैमरा के ऊपर में, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आप दोस्तों जाइए अपने मोबाइल पे, पहले मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, रिसेंट बटन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे दोस्तों आपको क्लियर ऑल पे क्लिक करके अपना जो एप्लीकेशन से उनको क्लियर कर देना है, ठीक है। सारे एप्लीकेशंस को क्लियर कर देना है, यानी कि आपके रिसेंट ऐप को क्लोज़ करना है। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है सेटिंग, स्क्रॉल डाउन कीजिए और ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाइए, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करें, ठीक है। और यहाँ पे फाइंड आउट कर लीजिए अपना कैमरा और उसके बाद जाइए storage and cache, clear storage पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है। मेक श्योर सारे परमिशन इसका इनेबल्ड रहे और उसके बाद दोबारा से चेक करके देखिए कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, लेकिन बाय एनी चांस अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए आपको पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के बटन पे दो सेकेंड टैप करके रखना है, ठीक है, क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद मोबाइल रिबूट हो जाएगा, ठीक है, सेफ मोड पे। तो सेफ मोड पे रिबूट करने के बाद दोबारा से चेक करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है। अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करके सिस्टम पर जाइए और मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें, ठीक है। अगर मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाइए, कोई भी कैमरा ऐप जो है आप डाउनलोड करके उसको यूज़ कीजिए थोड़े दिन के लिए। जब अपडेट आ जाएगा सॉफ्टवेयर का तब अपडेट कर लेना, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे सॉल्यूशन आप यहाँ पे फॉलो अप कर सकते हैं।
और दोस्तों मान लीजिए सारे सॉल्यूशन अपडेट वगैरह सब कुछ करके देखा, फिर भी आपका कैमरा जो है यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, तो आपको क्या करना है? तो दोस्तों एक ही ऑप्शन बचते हैं, मोबाइल को फैक्ट्री डेटा कर रीसेट कर दीजिए, ठीक है। जैसे ही मोबाइल आपका फैक्ट्री डेटा रीसेट हो जाएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही था इसके लिए सॉल्यूशन। तो यहाँ पे दोस्तों मुझे नहीं लगता कि आपको फैक्ट्री रीसेट तक जाना पड़ेगा, क्योंकि इतना सॉल्यूशन करने के बाद हो जाता है प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। इसका रिजल्ट दोस्तों काफ़ी अच्छा निकला है, तो आप सिंपली फॉलो अप कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.